BK Arogyam Bharat सरकार के आयुष मंत्रालय के द्वारा मान्यता प्राप्त संस्थान है, जहां किडनी के सभी रोगों का विश्व में सबसे सस्ता उपचार किया जाता है। 15 वर्षों से भी अधिक अनुभव के साथ ये संस्थान किडनी के साथ साथ Diabetes जैसे रोगों का प्राचीन वैदिक व नागार्जुन पद्धति द्वारा सिद्ध व हस्त निर्मित औषधि उपलब्ध करवाता है, जो आईएसओ व जीएमपी सर्टिफाइड अंतर्राष्ट्रीय गुणवत्ता युक्त होती हैं। तो आज ही ऑनलाइन परामर्श से घर बैठे पाएं सरल उपचार। Call now eight zero eight one two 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 three three three. नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है BK Arogyam में। आपके साथ मैं हूं भावना प्रसाद। दर्शकों, हमारी सेहत ही हमारी असली पूंजी होती है। अगर हमने अच्छी सेहत बना ली तो हम दुनिया की बड़ी से बड़ी दौलत भी हासिल कर सकते हैं। वहीं अगर हमारी सेहत ठीक नहीं होती तो बहुत दौलत भी कुछ काम नहीं आती। दर्शकों, अगर किडनी या Diabetes जैसी समस्या किसी व्यक्ति को हो जाती है तो उसका जो बचा हुआ जीवन होता है वो बेकार हो जाता है, या यूं कहे जीवन जीने लायक नहीं रहता। बहुत सारी मेडिसिन्स का इस्तेमाल उसे करना पड़ता है, बहुत सारी मेडिसिन्स खाने के बाद भी वो ठीक नहीं हो पाता है। इतना महंगा इलाज कराने के बावजूद भी समस्याएं जो होती हैं वो ज्यों की त्यों बनी रहती हैं। आखिर ऐसा क्यों होता है? क्या आयुर्वेद के माध्यम से इन सभी चीजों से बचा जा सकता है? क्या आयुर्वेद के माध्यम से किडनी और Diabetes जैसी समस्या को दूर किया जा सकता है? ये हम आज के कार्यक्रम में जानेंगे और इस विषय पर अधिक जानकारी देने के लिए स्टूडियो में उपस्थित हैं BK आरोग्यम् के विशेषज्ञ डॉक्टर BK चौरसिया जी। आइए कार्यक्रम की शुरुआत करते हैं और डॉक्टर साहब का स्वागत करते हैं। डॉक्टर साहब, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
डॉक्टर साहब, आज हम आपसे जानना चाहेंगे, जब हमारी किडनी जो होती है वो अगर डैमेज हो जाती है तो क्या डैमेज किडनी को रीजनरेट किया जा सकता है?
बहुत सही सवाल आपने किया।
जी।
नॉर्मल मॉडर्न साइंस या एलोपैथ की बात करें तो वो ये मानता है कि रीजनरेशन पॉसिबल नहीं है। किडनी की ही बात क्यों करें, अगर हमारे नर्व्स में कहीं डैमेज है या बॉडी के किसी और, और ऑर्गन में डैमेज है, इवन किसी को ज्वाइंट प्रॉब्लम भी है, तो एलोपैथ कहता है कि इसका रीजनरेशन पॉसिबल नहीं है। सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट चलते हैं, दर्द की दवाइयाँ दी जाती हैं, किडनी के केसेस में डायलिसिस ट्रांसप्लांट की सलाह दी जाती है, लेकिन ये स्पष्ट रूप से उनका मानना होता है कि किडनी रीजनरेट नहीं हो सकती है। और आज का टॉपिक हम इसी पे बात करेंगे कि कैसे हम किडनी को रीजनरेट कर सकते हैं। तो किडनी रीजनरेशन हम दो अलग-अलग तरीकों से करते हैं। शुरुआती स्टेज के जो पेशेंट हैं जिनका क्रिएटिनिन 3, 4, 5 या 6 के नीचे है, ऐसे लोगों की किडनी हम सिर्फ खान-पान और औषधियों के माध्यम से आसानी से रीजनरेट कर सकते हैं।
जैसा मैंने पिछले एपिसोड में कई बार ये चर्चा किया कि एक बार अगर किडनी में खराबी आई और आपका क्रिएटिनिन 1.5 से 2 ही पहुंच गया तो आपके डॉक्टर को पता है कि मुझे डायलिसिस ही कराना है। लेकिन अगर पेशेंट पाँच छह क्रिएटिनिन की स्थिति में भी हमारे संपर्क में आता है, हमारे बताए गए इंस्ट्रक्शन को फॉलो करता है, हमारे मेडिसिन को नियमित सेवन करता है, तो न सिर्फ क्रिएटिनिन बढ़ना रुक जाता है बल्कि घटना शुरू होता है। ये बिल्कुल आसान और सरल तरीका है किडनी रीजनरेशन का। मैं आपको बताना चाहूंगा ये रीजनरेशन होता कैसे है। हमारे रीजनरेशन के दो स्टेप हैं। स्टेप वन जहां पर हम डैमेज रोकते हैं और स्टेप टू रीजनरेशन करते हैं। स्टेप वन डैमेज को रोकना, ये पहला पार्ट है रीजनरेशन करने का। डैमेज रोकने का मतलब ऐसी सभी तरह की औषधियां, ऐसी सभी तरह की दवाइयां, पेनकिलर्स या खान पान जिसकी वजह से आपकी किडनी पर बुरा असर पड़ रहा है, उसका प्रयोग हम बंद करें। कई बार हमारे कुछ ऐसे डॉक्टर्स या वैद्य हैं, आयुर्वेद या होम्योपैथ या किसी और पैथी में काम करने वाले, जो मरीजों का अचानक से दवाइयां बंद कर देते हैं और उनके लिए वो जीवन का खतरा भी उत्पन्न हो जाता है। हम इसको एक वैज्ञानिक पद्धति से करते हैं। उदाहरण के तौर पर अगर हमने एक पेशेंट का बीपी कंट्रोल करना है और उसकी बहुत सारी मेडिसिन, अर्कमिन, निकार्डिया या जो भी इस तरह की मेडिसिन चल रही हैं बीपी कंट्रोल करने के लिए, फिर भी बीपी कंट्रोल नहीं हो रही है, तो हमें क्या करना होता है, हमें सबसे पहले उसके हार्ट को ताकत देना होता है, बीपी को कंट्रोल करना होता है आयुर्वेद के माध्यम से, और फिर उसके बाद उसकी डोजेस कम करते हुए सारी मेडिसिन को बंद करना होता है जो एलोपैथ की चल रही है। क्यों? क्योंकि इस तरह की मेडिसिन अगर लगातार चल रही हैं तो किडनी को डैमेज करती जा रही हैं। उसी तरह अगर किसी को Diabetes है, उसको इंसुलिन लग रहा है, तो हमें इंसुलिन बंद करना होता है, लेकिन शुगर को कंट्रोल करके बीटा सेल्स को रीजनरेट करके, ताकि इंसुलिन बंद करने के बाद या दवाओं को बंद करने के बाद भी शुगर लेवल मेंटेन रह सके। तो हम डैमेज रोकते हैं। कई बार ऐसा होता है कि बहुत से रोगी बोलते हैं कि डॉक्टर साहब हमने तो फलाना डॉक्टर की दवाई की, आयुर्वेदिक दवाई खाई और महंगी महंगी पच्चीस पच्चीस तीस तीस हज़ार महीने की दवाई भी हम खा रहे हैं, मगर फिर भी किडनी मेरी ठीक नहीं हुई। इसका कारण क्या है? क्योंकि वो Ayurvedic Medicine जब खाते हैं तो किडनी रीजनरेट होती है, लेकिन साथ के साथ वो ऐसी एलोपैथी मेडिसिन पेन किलर्स लगातार ले रहे होते हैं जिससे कि वो डैमेज कंटिन्यू होता चला जाता है। तो ये पॉसिबल नहीं है कि आप कहीं भी चोट भी करते रहें और मलहम भी लगाते रहें और घाव भर जाए। तो हम डैमेज को रोकते हैं सबसे पहले, और फिर रीजनरेशन के लिए ऐसी बहुत सारी चमत्कारी औषधियां और प्रोसीजर्स हैं जो हमने सत्रह साल के रिसर्च के बाद तैयार की हैं, हमारे डॉक्टर्स की विशेषज्ञ टीम ने तैयार की हैं, जो किडनी को रीजनरेट कर सकती हैं। दूसरा पद्धति है ऐसे क्रिटिकल स्टेज पर जब पेशेंट हमारे पास आता है जिसका क्रिएटिनिन आठ दस पहुंच चुका है और वो डायलिसिस की स्टेज को क्रॉस कर चुका है, ऐसे केसेस में हम पेशेंट को सीधे अपने यहाँ एडमिट करते हैं। जैसा कि आपको पता ही होगा, हमारे विशेष किडनी रिसर्च हॉस्पिटल्स हैं। भारत में हम एकमात्र ऐसे ऑर्गेनाइजेशन हैं जो किडनी पे विशेष रिसर्च हॉस्पिटल्स को रन करते हैं। इन हॉस्पिटल्स में हम किडनी को एडमिट प्रोसेस के द्वारा रीजनरेट कर पाते हैं।
जी डॉक्टर साहब, जैसा कि आपने बताया कि जो पेशेंट्स होते हैं उन्हें एडमिट कर सकते हैं, इस बारे में हम आपसे जानकारी प्राप्त करेंगे, लेकिन फिलहाल जो एक कॉलर हैं जुड़ चुके हैं हमारे साथ। बहुत बहुत स्वागत है आपका, नाम बताएं।
मेरा नाम रुद्र प्रताप सिंह, मैं भोपाल से बोल रहा हूँ।
जी, समस्या बताएं अपनी।
मेरे एक चाचा हैं, उनका क्रिएटिनिन दस पहुंच गया है, वो डायलिसिस कराना नहीं चाहते हैं,
जी। जी।
तो क्या उन्हें दवा दिया जा सकता है?
जी।
रुद्र प्रताप जी, मैं आपको बताना चाहूँगा, जैसा मैं अभी चर्चा कर रहा था कि शुरुआती स्टेज जहां पाँच छः तक क्रिएटिनिन है, हम उनको आराम से औषधियों के माध्यम से और खान पान के माध्यम से कंट्रोल कर पाते हैं। लेकिन जब एक्सट्रीम लेवल पे पेशेंट हमारे पास आता है, जब बॉडी में क्रिएटिनिन और यूरिया एक तरह का जहर फैल चुका होता है पूरी तरीके से, उसका असर आपके सारे अंगों पे पड़ना शुरू हो चुका होता है, उसकी वजह से आपके हार्ट लीवर पे असर पड़ना शुरू होता है, बीपी डिस्टर्ब हो चुकी होती है। इस स्थिति में किडनी को धीरे धीरे रीजनरेट करने का प्रोसेस उतना कारगर नहीं होता। इंस्टेंट रिलीफ के अंतर्गत हम किडनी रीजनरेशन ट्रीटमेंट के लिए एडमिट प्रोसेस को रिकमेंड करते हैं, जिसको हम कायोपचार प्रक्रिया बोलते हैं। इस प्रक्रिया के अंतर्गत हम पेशेंट्स को अपने पास एक पर्टिकुलर जांच के बाद एडमिट करते हैं और कुछ प्रक्रियाएं कंटिन्यू करते हैं। इस कायोपचार में हम कई अलग अलग पद्धतियों का समावेश करते हैं, जो हमने बहुत सालों के रिसर्च के बाद ईजाद की है। उदाहरण के तौर पर हम इस प्रक्रिया में आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट का प्रयोग करते हैं, पंचकर्मा का हम प्रयोग करते हैं, इसके अलावा नेचुरोपैथी ट्रीटमेंट्स का हम प्रयोग करते हैं, मंत्र चिकित्सा या चिकित्सा का भी हम प्रयोग करते हैं, रेकी, प्राणायाम, pranic healing, acupuncture, acupressure, इन सबको हम कंबाइंडली साथ में लेके चलते हैं। एलोपैथी मेडिसिन को एक सर्टेन टाइम में 10 से 15 दिन के एक लिमिटेड पीरियड में एलोपैथी मेडिसिन को रिप्लेस करना, आपके शरीर की डैमेजेस को इतना कंट्रोल करना कि बिना एलोपैथी मेडिसिन के, बिना हैवी मेडिसिन के बॉडी आपका मेंटेन हो जाए, और उसके साथ साथ किडनी रीजनरेशन की प्रक्रिया स्टार्ट करना जिससे ब्लड की छनाई शुरू हो जाए। तो आपके केस में मैं आपको रिकमेंड करना चाहूंगा कि अगर वो डायलिसिस नहीं कराना चाहते हैं और क्रिएटिनिन उनका 10 तक पहुंच चुका है, तो उनके पास सिर्फ दो ही चॉइसेस होती हैं, या तो इंस्टेंट डायलिसिस करा के वो आगे इलाज कंटिन्यू करें, और अगर वो कहते हैं कि हम डायलिसिस कराना ही नहीं चाहते, मेरे पास ऐसे कई रोगी आते हैं जो बोलते हैं डॉक्टर साहब हम मर जाएंगे मगर हम डायलिसिस नहीं कराएंगे। ऐसे केसेस में मैं राय देता हूं कि सीधे इंस्टेंट केयर में हम कायोपचार पद्धति के लिए किडनी रीजनरेशन के लिए एडमिट करें और एक सर्टेन टाइम के अंदर उनके क्रिएटिनिन लेवल को कंट्रोल करना, कम करना शुरू करें, जिससे हम उनको डायलिसिस से बचा सकें।
जी डॉक्टर साहब, क्या 10-15 दिन के हॉस्पिटलाइजेशन के बाद क्या पेशेंट ठीक हो जाता है? क्या वाकई ऐसा संभव हो पाता है?
जी मैं आपको बताना चाहूंगा, पेशेंट ठीक हो जाए ऐसा 10-15 दिन में संभव नहीं होता है, लेकिन 10-15 दिन में इतना संभव होता है। तीन फायदे हो सकते हैं। पहला फायदा कि हम सभी एलोपैथी मेडिसिन को रिप्लेस करते हैं। जैसा मैंने थोड़ी देर पहले बोला कि अगर कोई डॉक्टर आपसे कहता है कि आप एलोपैथी दवाइयाँ, पेन किलर्स खाते रहो और हमारी दवाइयाँ खा लो, आपकी किडनी ठीक हो जाएगी, ऐसे बहुत से डॉक्टर्स ने अपनी दुकानें खोल रखी हैं। मैं बताना चाहूँगा, या तो वो डॉक्टर आपके साथ कुछ फ्रॉड कर रहा है और या तो उसको खुद भी नहीं पता है, क्योंकि एक बहुत कॉमन सेंस की बात है कि अगर किडनी पे लगातार डैमेज हो रहा है या जिन दवाओं की वजह से किडनी खराब हो रही है उसी तरह की दवाएं किडनी पेशेंट रोज खा रहा है तो किडनी ठीक नहीं हो सकती। तो हम क्या करते हैं, पहला काम अपने रीजनरेशन प्रोसेस में, एडमिट प्रोसेस में सबसे पहले हम ऐसे एलोपैथी मेडिसिन को रिप्लेस करते हैं। उदाहरण के तौर पर अगर आपको बीपी की बहुत तगड़ी समस्या है तो हम हृदयवस्ती और हार्ट संबंधी और ट्रीटमेंट्स, हार्ट संबंधी मेडिसिन, हार्ट संबंधी खान पान, योगा, प्राणायाम सबको कंबाइंड करेंगे और 10 से 15 दिनों में हार्ट को इतनी ताकत देंगे कि सारी मेडिसिन एलोपैथ की बंद करने के बाद भी आपका बीपी कंट्रोल हो जाए। ये बड़ा टास्क होता है। हमने पहला काम किया, सारी एलोपैथी मेडिसिन को रिप्लेस किया, कंट्रोल करके सिम्टम्स को एलोपैथी मेडिसिन को बंद कर दिया। अगर आपको इंसुलिन लग रहा है तो 10 से 15 दिन के अंदर, मैं फिर से बोल रहा हूं सर, 10 से 15 दिन के अंदर हम इंसुलिन को रिप्लेस करते हैं। बॉडी खुद प्रोड्यूस करती है इंसुलिन को और इंसुलिन लेना बंद हो जाता है। ऐसी प्रोसेसिंग से हम एलोपैथी मेडिसिन को रिप्लेस कर पाते हैं। दूसरा, हम दूसरा काम ये करते हैं कि आपके किडनी का रीजनरेशन स्टार्ट करते हैं और 10 से 15 दिन में एक से लेकर तीन पॉइंट क्रिएटिनिन घट जाता है। जिन लोगों की डायलिसिस चल रही है उनके केस में ये डायलिसिस के स्पीड को बढ़ाने लगता है। उदाहरण के तौर पर अगर हफ्ते में दो डायलिसिस हो रही है तो हफ्ते में एक होगी, फिर पंद्रह दिन में एक होगी, धीरे धीरे महीने में एक होगी और फिर डायलिसिस का स्थिति रुक जाएगा क्योंकि क्रिएटिनिन बढ़ना रुक जाएगा और फिर ये घटना शुरू होगा। तो दूसरा काम रीजनरेशन और थर्ड काम आपको हम लाइफस्टाइल सिखाते हैं। इस एडमिट प्रोसेस के दौरान आपको क्या खाना है, क्या नहीं खाना है, कौन सा योगा, कौन सा प्राणायाम, कौन सा रहन सहन आपके लिए फायदेमंद है, हम इसकी पूरी ट्रेनिंग आपको देते हैं ताकि जब आप अपने घर पे वापस जाएं तो इस प्रक्रिया को कंटिन्यू कर सकें और सामान्य और स्वस्थ जीवन जी सकें।
किडनी की कोई भी समस्या अगर आपके जीवन में आ गई है, किडनी ठीक तरह से काम नहीं कर रही है, डॉक्टर ने अगर आपको ये सलाह दे दी है कि आपको किडनी ट्रांसप्लांट कराना होगा या आप डायलिसिस की ओर बढ़ रहे हैं तो रुक जाइए, आप BK Arogyam से जुड़ सकते हैं। एक बार आयुर्वेद का सहारा लेकर तो देखिए, आपको लाभ निश्चित तौर पर मिलेगा। बहुत से लोग ऐसे हैं जो ट्रांसप्लांट छोड़ के आयुर्वेद की तरफ बढ़े और उन्हें लाभ भी मिला है। तो बिना देर के आप भी इस पद्धति का लाभ उठा सकते हैं। नंबर टीवी स्क्रीन पर आपके फ्लैश हो रहे हैं। डॉक्टर साहब, अब आपसे जानना चाहेंगे कि आ, बहुत से लोग ऐसे होते हैं जिनकी किडनी जो होती है वो खराब होने की कागार पर आ जाती है। डायलिसिस तो उनको बोला जाता है, जैसे कि आपने बताया कि डायलिसिस बंद होने की भी हम पूर्णतः गारंटी लेते हैं कि बंद तक भी हो जाती है। तो ऐसे में क्या जो पेशेंट होता है उसे खान पान पर भी ध्यान देना चाहिए?
बिल्कुल सही सवाल आपने किया। सबसे पहले मैं आपके पहले प्रश्न का उत्तर दूंगा कि क्या डायलिसिस बंद हो सकती है, क्या किडनी रीजनरेट हो सकता है? मैं आपको बताना चाहूंगा कि शरीर को रीजनरेट करना हमारे शरीर का प्राकृतिक गुण है। आपको चोट लगता है तो घाव खुद ब खुद भरता है, हड्डी टूटती है तो डॉक्टर सिर्फ प्लास्टर करता है, लेकिन हड्डियां खुद से जुड़ती हैं। उसी तरह अगर डैमेज बाहरी हो चाहे अंदरूनी हो, शरीर के अंदर प्राकृतिक गुण है कि उस डैमेज को रिप्लेस कर सकता है। आयुर्वेद जो कि पूरी तरह प्राकृतिक चिकित्सा पद्धति है, वो हेल्प करती है आपके बॉडी को रीजनरेट करने में। तो डायलिसिस बंद होने का सीधा सा मतलब है कि अगर आपकी किडनी की फंक्शनिंग को इंप्रूव कर दिया जाए, आपकी फिल्ट्रेशन रेट किडनी की बढ़ा दी जाए और आपकी किडनी सामान्य तौर पे काम करने लगे तो डायलिसिस की आवश्यकता अपने आप समाप्त हो जाएगी। और अगर क्रिएटिनिन लेवल आपका बढ़ा हुआ है तो धीरे धीरे घटना शुरू हो जाएगा।
कई बार ऐसा भी होता है कि क्रिएटिनिन लेवल घट के बिल्कुल नॉर्मल नहीं आ पाता, शायद दो या तीन पे रुक जाता है, लेकिन फिर भी रेगुलर मेडिसिन के थ्रू एक नॉर्मल लाइफ पेशेंट जी सकता है।
जी जी डॉक्टर साहब, अब जानना चाहेंगे कुछ ऐसे एविडेंस जिसके जरिए हम ये जान पाएं कि किडनी रीजनरेशन जो है उससे बचा जा सकता है।
बिल्कुल, अभी जैसा मैंने अपने हर एपिसोड में मैं आपको बताता हूं कि हम बेसिकली रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन है। हम जो भी काम करते हैं वो हर एक डाटा के साथ, एक सिस्टम के साथ करते हैं और वो सारा डाटा हमारे पास उपलब्ध होता है। अभी हमने रीजनरेशन की बात की और मैं आपको बताना चाहूंगा कि रीजनरेशन के दौरान 10 से 15 दिन एडमिट प्रोसेस के अंतर्गत हम मिरेकल रिजल्ट ले पाते हैं। इन 10 से 15 दिनों के अंतर्गत हम क्रिएटिनिन लेवल को भी कम कर पाते हैं, हम आपके बॉडी में यूरिया के लेवल को भी कम कर पाते हैं, हम आपका इलेक्ट्रोलाइट डिसबैलेंस मेंटेन कर पाते हैं, इवन हम आपकी डायलिसिस को रोकने की ओर एक कदम आगे बढ़ा लेते हैं। मैं कुछ ऐसे एविडेंस दिखाना चाहूँगा। अभी मैंने कई पिछले एपिसोड में ऐसा दिखाया और मैं एक एपिसोड और एक और एविडेंस दिखाना चाहूँगा। ये एक रिपोर्ट है सुभावती देवी, ये हमारी एक पेशेंट है जिनका डायलिसिस स्टार्ट हो चुका था, रेगुलर इनकी मेडिसिन प्रॉपरली चल रही थी और बड़ी ही खराब हालत में हमारे पास ये पहुंची थी। हमने इनको एडमिट प्रोसेस में लिया। सिर्फ पंद्रह दिन की बाद की रिपोर्ट आप देख सकते हैं। इनका फर्स्ट रिपोर्ट में क्रिएटिनिन साढ़े दस के आसपास था, जो कि घट के साढ़े सात पर आ गया है फिफ्टीन डेज के अंतर्गत। ऐसे बहुत सारे रिपोर्ट्स हैं और मैं आपको फिर कहना चाहूंगा कि हमारे आप यूट्यूब चैनल पर जाएं, आप ऐसे पेशेंट्स की वीडियोस देखें, हमारे वेबसाइट पर जाएं, ऐसे लोगों की रिपोर्ट्स देखें, आप खुद हमारे सेंटर्स पर आएं, हमारे रिसर्च हॉस्पिटल में आएं, ऐसे एडमिट पेशेंट से मिलें और इस बात को समझें।
जी डॉक्टर साहब, फिलहाल वक्त हो गया है दर्शकों से विदा लेने का। दर्शकों, हम फिर हाजिर होंगे एक नई उम्मीद के साथ। तब तक के लिए आप सभी से इजाजत लेना चाहेंगे, लेकिन जाने से पहले डॉक्टर साहब का धन्यवाद देना चाहेंगे। डॉक्टर साहब, इस जानकारी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
नमस्कार।
नमस्कार।